बढ़ते आगे रुक कर लेंगे अगली बड़ी खबर का, जहाँ तीस हजारी कोर्ट में रो पड़ी स्वाति मालीवाल। दरअसल कोर्ट में Bibhav Kumar की जमानत याचिका सुन पर सुनवाई हुई। तीस हजारी कोर्ट में स्वाति मालीवाल भी मौजूद थी। Bibhav Kumar पर स्वाति मालीवाल को थप्पड़ मारने का आरोप है और ऐसे में सुनवाई के दौरान स्वाति मालीवाल का दर्द झलक उठा, वो कोर्ट में ही रो पड़ी। तीस हजारी कोर्ट में Bibhav Kumar के मामले में सुनवाई होनी थी और वहाँ पर स्वाति मालीवाल भी मौके पर मौजूद थी। तो सुनवाई के दौरान कोर्ट में ही रो पड़ी स्वाति मालीवाल। तीस हजारी कोर्ट में Bibhav Kumar की जमानत याचिका पर चूँकि सुनवाई होनी थी और सुनवाई के दौरान स्वाति मालीवाल भी मौके पर मौजूद हैं, मौजूद थी। और बता दें कि इस पूरे मामले में Bibhav Kumar पर स्वाति मालीवाल को थप्पड़ मारने का आरोप है और ऐसे में तीस हजारी कोर्ट में Bibhav Kumar की जमानत याचिका पर सुनवाई चल रही थी। चूँकि सुनवाई के दौरान स्वाति मालीवाल भी कोर्ट के अंदर ही मौजूद थी और इस दौरान वो कोर्ट में ही रो पड़ी। तो तीस हजारी कोर्ट में स्वाति मालीवाल भी चूँकि मौजूद थी, बता दें कि इस दौरान Bibhav Kumar की जमानत को लेकर के तीस हजारी कोर्ट में सुनवाई चल रही थी। चूँकि Bibhav Kumar आरोपी हैं स्वाति मालीवाल के साथ बदसलूकी मामले में। बता दें कि तेरह मई को ये पूरा प्रकरण शुरू हुआ जब स्वाति मालीवाल सीएम आवास पहुँची थी और उस दौरान सीएम Kejriwal के पीए Bibhav Kumar ने उनके साथ कथित तौर पर मारपीट की और ऐसे में पूरे मामले में अब सुनवाई Bibhav Kumar की जमानत को लेकर के होनी थी और इस सुनवाई के दौरान तीस हजारी कोर्ट में स्वाति मालीवाल भी मौजूद थी, जहाँ उनका दर्द झलक पड़ा।